मृदुला जी को उनके उस समय में ले जाना चाहूँगा जब आपने चितकोबरा लिखी थी और जो ये सवाल बार बार आपके सामने आया होगा और आप सुन सुन के शायद थक भी चुकी होंगी, लेकिन जो आज की पीढ़ी सामने बैठी है, मैं उसको ये आप ही के मुंह से सुनना चाहूँगा कि जिस समय आपने उस उपन्यास को लिखा और जिस तरह के पात्र और जिस तरह के संबंध और उदात्तता रची आपने अपनी रचनाओं में और उसके बाद जो बवाल मचा आ, उसके बारे में थोड़ा बताएं, क्योंकि जब बात आलोचना की हो रही है तो मैत्रेयी जी को ये मैं कहना चाहता हूँ कि आलोचना तो हमेशा से रही और बवाल भी हमेशा से रहा है।
देखिए, ऐसा है कि चितकोबरा लिखा गया, बिल्कुल आराम से लिखा गया, 26 दिनों में लिखा गया, एक मिनट भी नहीं सोचा, एक मिनट के लिए भी नहीं सोचा कि उसमें कोई ऐसी बात हो सकती है जिससे लोग नाराज़ हों। मुझे वो बहुत सात्विक उपन्यास लगा, प्रेम पर है और अशरीरी प्रेम भी है, शरीरी प्रेम भी है, प्रेम के उदात्त रूप पर है। अगर उसको लेके लोगों को तकलीफ़ हुई तो ये उनकी बदकिस्मती है और ये उसका जवाब वही दे सकते, मैं नहीं दे सकती। एक बार मैंने एक गोष्ठी में ज़रूर पुरुष, जो सारे पुरुष लेखक बैठे थे, उनसे इतना ज़रूर कहा था कि इतना बावेला मचाने के बजाय आप घर जाके अपनी अपनी पत्नी से पूछ लेते तो सच मालूम पड़ जाता। झूठ बोलती तो भी सच मालूम पड़ जाता, सच बोलती तो भी सच मालूम पड़ जाता। आज भी मेरी राय यही है कि अगर किसी को कोई सवाल हो तो अपनी अपने घर जाएं और अपनी अपनी पत्नी से पूछ लें, मुझसे ना पूछें, क्योंकि मेरे लिए ये सारा जो बवाल था, जो भी था, वो बहुत ही बचकाना था, निहायत बेवकूफ़ा बेवकूफ़ाना था, अहमकाना था। उसमें कोई मोरालिटी, कोई नैतिकता आती नहीं, उसमें विवेक आता नहीं था, किसी से कुछ मतलब नहीं था। वो सिर्फ एक मज़े के लिए किया गया हंगामा था और कुछ नहीं था। इसलिए उसकी बात करते हुए भी मुझे लगता है हम बिना बात एक ऊंचाई पर रखी हुई चीज़ को नीचे खींच कर ला रहे हैं और उस पर फिर बातें कर रहे हैं। मैं कुछ और कहना चाहती हूँ यहाँ पर, क्योंकि हम समाज की बात कर रहे हैं। अगर समाज बटा हुआ है, उसमें विषम है, विषमता है, वर्गीय विषमता है, जातीय विषमता है, धर्मों की विषमता है और नफरत फैलाई जा रही है, एक तबके के मन में दूसरे तबके के लिए नफरत फैलाई जा रही है। अगर समाज ऐसा है जिसमें बहुत सारे लोग बिना भरपेट खाए सोते हैं रोज़, उसमें कुपोषण है, उसमें हर तरह का दुर्गुण है, तो ऐसे समाज में स्त्री कैसे शक्तिशाली हो सकती है? स्त्री क्या समाज नहीं है? स्त्री भी समाज है। और अगर ऐसा समाज है तो स्त्री भी ऐसी ही होगी।
एक दो अपवाद हो सकते हैं, मगर स्त्री उन्हीं चीज़ों से गुजर रही होगी। हम जब कहते हैं कि बहुत दिनों से जब मैं जब से मैंने लिखना शुरू किया है, एक वाक्य बार बार सुनकर मैं आजिज़ आ गई हूँ कि साहित्य समाज का दर्पण होता है। अगर साहित्य समाज का दर्पण होता है तो खासी वाहियात चीज़ होती है, क्योंकि दर्पण क्या करता है, आपकी तस्वीर दिखलाता है, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं कर देता है, बस इतना फ़र्क करता है। अगर वही करना है तो पत्रकारिता उसको कहीं ज़्यादा अच्छी तरह करती है। उनका जो दर्पण है बहुत बड़ा होता है, बहुत लंबा चौड़ा होता है, और उसमें वो आपको बराबर जो यथार्थ है, जो समाज है, उसको दिखलाए चले जाते हैं, दिखलाए चले जाते हैं, जब तक कि आप बोर ना हो जाएं, जब तक आप उस बिंदु पर न पहुंच जाएं कि आपके भीतर कोई संवेदना शेष न रहे, आपको क्रूरतम से क्रूरतम चीज़ भी क्रूर ना लगे और आप सब कुछ एक्सेप्ट कर लें, सब कुछ स्वीकार्य हो जाए आपको। तो साहित्य अगर यही कर, करेगा तो बहुत ही वाहियात चीज़ होगी। मैं कहती हूँ कि साहित्य समाज का दर्पण नहीं होता, समाज साहित्य का दर्पण होता है। कैसे होता है कि जो साहित्य करता है वो ये करता है, मनुष्य और पशु में क्या अंतर होता है? दो अंतर होते हैं। एक, पशु के पास ज़बान तो ध्वनि होती है, ज़बान होती है, भाषा नहीं होती। मनुष्य के पास भाषा होती है। दूसरा अंतर ये है कि पशु अंतर्प्रज्ञा से काम करता है, वो अपने भाव दूसरे पर प्रकट कर सकता है, मगर अंतर्प्रज्ञा से काम करता है। उसके पास लॉजिक, रैशनैलिटी नहीं होती, वो सोच विचार कर तार्किकता के संग निर्णय नहीं ले सकता, नहीं लेता। मनुष्य लेता है। मनुष्य भी अंतर्प्रज्ञा से काम करता है का, काफ़ी बार, काफ़ी साहित्य अंतर्प्रज्ञा से ही लिखा जाता है, मगर वो अंतर्प्रज्ञा जन्मजात नहीं होती, वो अंतर्प्रज्ञा विकसित होती है पूरे जीवन भर के दर्द से, जीवन भर के ज्ञान से। आपने विस्लर्स मदर पेंटिंग के बारे में ज़रूर सुना होगा। विस्लर्स मदर, एक विस्लर ने एक पेंटिंग बनाई और उसके बहुत कम दाम दे रहा था ग्राहक, तो उसने उसको नहीं दी, देने से मना कर दिया। तब अदालत ने पूछा, आपको इसी पेंटिंग बनाने में कितना समय लगा था? तो उसने कहा चार घंटे लगे थे। अदालत ने कहा चार घंटे की मेहनत के लिए आप इतना पैसा मांग रहे हैं? उसने कहा नहीं, मैं चार घंटे की मेहनत के लिए पैसा नहीं मांग रहा हूँ, मैं जीवन भर के ज्ञान के लिए पैसा मांग रहा हूँ। तो लेखक भी जो उसका जीवन भर का दर्द होता है, जो उसने भुगता होता है, सिर्फ अपने लिए नहीं, आप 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 तमाम लोगों के लिए, स, पूरे समाज का जो दर्द उसने अपनी रगों में भुगता होता है, उससे जो उसके भीतर ज्ञान उत्पन्न होता है, जानकारी नहीं, ज्ञान उत्पन्न होता है, उसे वो अपने साहित्य में लिखता है।